दोस्तों मनोज दिसाई कहते हैं कि ऐसा पहली बार हो रहा है कि सलमान भाई के टाइगर 3 के शो को सुबा 6 बजे लगाना पड़ रहा है क्योंकि ओवर डिमांड के चलते टाइगर 3 के फ्रेंड्स ने काफी बड़ी बुकिंग कर लिये और कोई भी शो खाली नहीं है इस वज़े से मॉर्निंग का सुबा 6 बजे शो लगाना पड़ रहा है और फर्स्ट जे फर्स्ट शो को सलेबरेट करने के लिए गैठी गेलक्सी को पूरे तरीके से बुक कर दिया गया है और वही टाइगर 3 को इस बार बहुत बड़े लेवल पर सलेबरेट करना और दिवाली को सलेबरेट करना बनता है इस बार तो टाइगर 3 मानो बवंडर बनके आ रहा है और वहीं इस बार जो टाइगर 3 दीवाली पर धमाका करेगी वो सद्धियों तक याद रखा जाएगा मनोज देशाई कहते हैं कि ऐसा पहली बार हुआ है कि इतनी ज्यादा एडवांस बुकिंग हो रही है और टाइगर 3 को इतना ज्यादा सपोर्ट किया जा रहा है वहीं सारे शोज भी हाउस फुल हो गए हैं और अभी से ही 13, 14 और 15 डेट्स की एडवांस बुकिंग का भी रिप करेगी वो सद्धियों तक याद रखा जाएगा और एत्यास के पन्नों पर टाइगर 3 के एत्यासिक रिकोर्ड को सुनेरे अक्षरों में लिखा जाएगा मानो सुनामी का आगाज आज से शिरू और आठ दिन बाद दीवाली पर बहुत बड़ा धमाका होगा दोस्तों टाइगर ही ऐसी मुवी है जिसको काफी जादा लोग पसंद करने वाले हैं आपको टाइगर का टेलर देखकर लग रहा होगा कि इसमें काफी जादा तवाई होने वाली है जी हां दोस्तों इमरान हाश्मी को एक पाकिस्तानी टेलरिस्ट दिखाया गया है और इमरान हाश् सीक्वेंस हमें देखने को मिलने वाला है और जब दोनों खान एक साथ बड़े परदे पर आएंगे तो बॉक्स ओफिस के सारे रिकोर्ड धूल में मिल जाएंगे दोस्तों क्या लगता है आपको टाइगर 3 कितना बड़ा बॉक्स ओफिस कोलेक्शन कर सकती है और क्या टाइगर 3 दुनिया में 3 मिलियन डॉलर का कोलेक्शन करने में काम्याब होगी अगर आप सल्मान भाई के सच्चे फ्रेंड हो तो हमारे चैनल मीम न्यूज को लाजमी सब्सक्राइब कर दो ताके आपको टाइगर 3 की सारी जानकारी मिलती रहे वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेर करना मत भूलिएगा धन्यवाद